तो वहीं प्रदेश कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट ने जल्द मंत्रिमंडल विस्तार होने और राजनीतिक नियुक्तियों की उम्मीद जताई है। पीसीसी कार्यालय में मीडिया से बातचीत में पायलट ने कहा कि सरकार को बने ढाई साल का वक्त हो चुका है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत समय समय पर राजनीतिक नियुक्तियाँ कर रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में और तेजी से काम होना चाहिए। मंत्रिमंडल विस्तार और राजनीतिक नियुक्तियों के लिए जो तीन सदस्यीय कमेटी बनी थी, उसमें एक सदस्य अहमद पटेल के देहांत के चलते कामकाज ठप हो गया था, लेकिन अब सोनिया गांधी के निर्देश पर कमेटी जल्द काम पूरा करेगी। पायलट ने कहा कि कांग्रेस तीनों उपचुनाव में जीत दर्ज करेगी। उपचुनाव में नेताओं, कार्यकर्ताओं, विधायकों और मंत्रियों ने चुनाव में खूब मेहनत की। सरकार ने ढाई साल में जो काम किए हैं उसके आधार पर भी जनता कांग्रेस को वोट देगी। उन्होंने कहा कि भाजपा इन दिनों अंतरकलह से जूझ रही है। पायलट ने कहा कि देश प्रदेश में कोरोना की स्थिति काफी गंभीर है, हमें अपने अनुभव से सीखना चाहिए।
कुछ नहीं कह सकता हूँ क्योंकि सरकार समय समय पर नियुक्तियाँ करती आई है, लेकिन जहाँ तक मेरा अपना मानना है कि सरकार का लगभग हमारा ढाई साल का कार्यकाल हो चुका है और हम लोगों ने अपने घोषणा पत्र में जो वादे किए थे काफ़ी हद तक पूरे भी किए हैं, लेकिन अभी जो वादे पूरे हम नहीं कर पाए हैं या जो बचा हुआ कार्यकाल है उसमें और गति से काम करना पड़ेगा। इसमें पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स हैं, मंत्रिमंडल का विस्तार है या जो भी करना है उसमें पार्टी और सरकार मिलकर आमरा बनाएंगे।